बड़ी खबर चित्तौड़गढ़ से आ रही है, जहां एसपीओ सदर चित्तौड़गढ़ थाना पुलिस ने सोमवार को नाकाबंदी के दौरान एक ऑल्टो कार से 35 किलोग्राम अवैध डोडा चूरा जब्त किया है। उक्त ऑल्टो कार की पायलटिंग कर रही एक अन्य ऑल्टो कार को भी जब्त किया है। मामले में तीन आरोपियों को गिरफ्तार किया गया है। पुलिस अधीक्षक राजन दुसियन ने बताया कि अवैध मादक पदार्थों की तस्करी व परिवहन करने वालों के विरुद्ध कार्रवाई के तहत थानाधिकारी सदर चित्तौड़गढ़ हरेंद्र सिंह सौदा थाने के जाब्ता हेड कांस्टेबल भूपेंद्र सिंह शिवलाल, दीपक कुमार व मुकेश कुमार के साथ हाईवे रोड धनेत पुलिया पर पुलिस बैरिकेड लगाकर नाकाबंदी कर रहे थे। नाकाबंदी के दौरान रिठोला चौराहे की तरफ से एक सफेद रंग की ऑल्टो कार आई, जिसमें तीन व्यक्ति बैठे नजर आए। पुलिस को देखकर कार चालक गाड़ी को रोककर कार से उतरकर भाग गया। उक्त कार चालक व उसमें बैठे व्यक्तियों द्वारा कार के पीछे पीछे आ रही सिल्वर रंग की ऑल्टो कार की पायलटिंग की जा रही थी, जिसको संदिग्ध होने पर रोककर नियमानुसार तलाशी ली तो कार की डिग्गी में तीन प्लास्टिक के कट्टे को कुल 35 किलोग्राम अवैध डोडा चूरा भरा पाया गया। अवैध डोडा चूरा व दोनों कारों को जब्त कर पायलटिंग करने वाले उदयपुरा थाना विजयपुर निवासी अड़तीस वर्षीय देवीलाल पुत्र भैबूलाल शालवी वकुंड थाना पिपाड़ सिटी जिला जोधपुर निवासी 35 वर्षीय श्यामलाल पुत्र हरभजराम विश्नोई तथा डोडा चूरा भरी ऑल्टो कार के चालक विश्नोइयों का बास चढ़िया वास रामड़ावास थाना पिपाड़ सिटी जिला जोधपुर निवासी 22 वर्षीय रोहित कुमार पुत्र ओम प्रकाश विश्नोई को गिरफ्तार किया गया है। सदर थाना चित्तौड़गढ़ पर एनडीपीएस एक्ट के प्रकरण दर्ज कर अग्रिम अनुसंधान किया जा रहा है।